बढ़ती कीमतों से आने वाले समय में मिल सकती है रहा जिहां सरकार से मिली जानकारी के मुताबिक महंगाई का दबाव कम होता दिखाई दे सकता है चूकि विदेशी बाजारों में कीमते नीचे आ चुके हैं वही वित मंत्राले रिजर्व बैंक के साथ मिलकर महंगाई पर नियंतर के लिए लगातार काम कर रहा है और इसका असर माना जा रहा है कि आगे देखने को मिल सकता है सुत्रों से मिली जानकारी के मताबिक फर्टिलाइजर कचे तेल और खादे तेल में नर्मी का रुख है आपको बता दें कि मिली जानकारी के मुताबिक जमीनी स्थर पर जो जानकारी मिल रही है उससे पता चलता है कि खादय तेल और कच्चे तेल के दाम नर हुए है मांसुन अच्छा रहने का नुमान है इन सब को देखते हुए आने वाले समय में मंगाई दर को लेकर दबाव कम होने की उमिद्चत आई जा रही है महीं आने वाले समय में खादय तेल के दाम और घट सकते हैं उलेखनिया है कि खुद्रा मुद्रस्फिती लगातार भाट के रिजर्व बैंक के संतोष जनक स्थर से उपर बनी हुई है जूर महीने में मंगाई दर 7.01 प्रतिशत रही है उटा और देश चालू वितवर्ष और अगले वितवर्ष में तिवर वृद्धी हासिल करने वाली अर्थविवस्ता बन सकता है वैश्विक सर्पर रूस उक्रेन, यूद और चीन और ताइवान के बिच बढ़ते तनाव के कारण उत्पन वैश्विक स्थिती के बावजूत, सुत्रों ने आर्थिक वृदी दर भेतर हैने की उमीद जताई है बढ़ते व्यपार घाटे और उसके कारण चालू खाते के घाटे पर पढ़ रहे असर के बारे में कहा जा रहा है कि अंतर अश्विय बाजार में इंदन के दाम में कुछ नर्मी आई है उर्वर के दाम भी कम हुए है, इन सब को देखते हुए के एड में आगे कमी आने की उमीद चताई जा रही है